अब इस ETS के बाद में एक और बड़ा ही कंफ्यूजिंग सा टॉपिक होता है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट को इस चैप्टर में कंफ्यूजन होता है, वो होता है एटीपी रिकॉर्ड, जिसको एनसीईआरटी ने रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट के नाम से दिया गया है। ये एक तरह की कैलकुलेशंस है जिसमें हमारी ट्राई रहती है कि नेट गेन ऑफ एटीपी हमारे को मिले, लेकिन अब ये एक्सपेरिमेंट से प्रूव भी हो चुका है कि ये केवल एक तरह की थ्योरेटिकल एक्सरसाइज ही रह गई है। लेकिन इन थ्योरेटिकल एक्सरसाइज के लिए भी कुछ अजम्पशंस बनाई गई है, यानी कल्पनाएँ बनाई गई है। उन अजम्पशन के बेस पर हम लोग ये एटीपी रिकॉर्ड या कहें रेस्पिरेशन की बैलेंस शीट को करते हैं। तो मेनली जो अजम्पशन दी है एनसीईआरटी ने आपको चार अजम्पशन दे रखी है, इनमें कुछ अजम्पशन राइट है लेकिन कुछ अजम्पशन में गलतियाँ भी है, तो इसलिए आप ढंग से ध्यान दीजिएगा। जैसे हम फर्स्ट अजम्पशन को लें A one, A two, A three, A four, यानी अजम्पशन हो गए। अजम्पशन को आप यूँ मान सकते हो कि सपोज ईएमपी यानी ग्लाइकोलाइसिस हुआ, वहां एनएडीएच का Synthesis हुआ, तो ये एनएडीएच अभी आप जानते हो साइटोप्लाज्म है, अब इसको जाना पड़ेगा माइटोकॉन्ड्रिया में, और वहां हमने आज ही पढ़ा कि ईटीएस का पोर्शन होगा और उसके थ्रू ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन से एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो ये होती है एक अजम्पशन एटीपी बढ़ने का तरीका। फिर हम लेवे हैं अजम्पशन नंबर सेकंड, जिसमें है कि none of the intermediates in the pathway are utilized to synthesize any other compound, यानी कोई भी जो मध्यवर्ती हो गया, क्योंकि हमने ग्लाइकोलाइसिस पूरा किया, क्रेब्स साइकिल पूरा किया, वहां बीच में कई सारे हमने इंटरमीडिएट्स बनाए थे, तो कोई भी इंटरमीडिएट का यूज है वो अदर कंपाउंड के Synthesis में नहीं होता है। लेकिन इसके थोड़े बहुत एक्सेप्शन हैं आज भी। कैसे एक्सेप्शन है? जैसे मान लीजिए हमने क्रेब्स साइकिल किया, क्रेब्स साइकिल में हमने फोर कार्बन का एक कंपाउंड बनाया था जिसका नाम था सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। ओरिजिनल में आपको ध्यान होना चाहिए कि ये कंपाउंड क्लोरोफिल Synthesis के लिए एक प्रीकर्सर यानी पूर्वगामी की तरह काम करता है, इसलिए इस अजम्पशन को हम हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं कह सकते हैं। ऐसे कुछ और बायोमोलिक्यूल्स भी आपको मिल सकते हैं, लेकिन वो आपको काफी हायर क्लासेस में मिलेंगे। ऐसे ही थर्ड नंबर एजम्पशन को हम लेवे हैं तो वहां है कि only glucose is being respired No other alternative substrates are entering in the pathway at any of the intermediary stages, यानी केवल ग्लूकोज का ही उपयोग होता है। जबकि आप जानते हो ऐसी कुछ कंडीशन आती है कि जब ग्लूकोज अवेलेबल ही नहीं होता है, तो जब वो अवेलेबल ही नहीं है, जैसे मान लो फास्ट है, तो उस समय आप जानते हो फैट का यूज भी किया जाता है, और कई बार फैट नहीं है तो प्रोटीन का यूज भी किया जाता है। और इसी के बेस पर आपको ध्यान हो तो रेस्पिरेशन के अलग-अलग नाम भी दिए जाते हैं। जैसे फैट का यूज होवे तो इसे हम लोग फ्लोटिंग रेस्पिरेशन कहते हैं, और प्रोटीन का यूज होवे तो इसे हम लोग प्रोटोप्लाज्मिक रेस्पिरेशन बोलते हैं। यानी ये सबस्ट्रेट के बेस पर टाइप ऑफ रेस्पिरेशन हो सकता है। कार्बोहाइड्रेट का नॉर्मली यूज होता है, उसे भी हम फ्लोटिंग रेस्पिरेशन ले सकते हैं। लेकिन इनमें से लीथल किसको माना जाएगा? प्रोटोप्लाज्मिक को। क्यों? क्योंकि इसमें प्रोटोप्लाज्म टूट रहा है, यानी जो प्रोटीन है वो ब्रेकडाउन हो रहे हैं और प्रोटीन के ब्रेकडाउन से रेस्पिरेशन हो रहा है, जो आप जानते हो लॉन्ग टाइम तक पॉसिबल नहीं है। ऐसा हुआ तो ऑर्गेनिज्म की डेथ भी हो सकती है। तो इसके भी आपने देखे हो कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस हमारे को यहाँ नजर आ रहे हैं। फिर आते हैं लास्ट अजम्पशन जो एनसीईआरटी ने दी है, उसके अकॉर्डिंग ये पूरा जो होता है एक सीक्वेंशियल और ऑर्डरली पाथवे होता है, जिसमें एक क्रम से देखा जाए ईएमपी यानी ग्लाइकोलाइसिस, टीसीए यानी क्रेब्स साइकिल और सबसे लास्ट में ईटीएस आता है। लेकिन ये सब एक के बाद एक आते हैं। तो ये तो आप खुद जानते हो, जैसे हम लास्ट का वर्ड बोलेंगे वन आफ्टर अनदर तो तो भारी मिस्टेक है। ऐसा नहीं होता है कि पहले ग्लाइकोलाइसिस हुआ, फिर उसके बाद क्रेब्स साइकिल हुआ, फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हुआ। ओरिजिनल में इसीलिए हम बोलते हैं कि ये वाली जो अजम्पशन है ये लिविंग सिस्टम के लिए ओरिजिनल में वैलिड ही नहीं है। क्यों वैलिड नहीं है? क्योंकि जितने भी ये तीन पाथवे अभी हमने बोले ये तो ओरिजिनल में एक साथ काम करते हैं। तो इसलिए इन चार अजम्पशन में से आपने ध्यान दिया हो तो कुछ अजम्पशन राइट है, लेकिन कुछ देखा जाए तो टोटली रॉन्ग है, और कुछ अजम्पशन में आपने देखा हो तो एक्सेप्शन भी आए हैं। फिर इसी के बेस पर देखा जाए हम कुछ और कैलकुलेशन करना चाहें तो एक आपके एनसीईआरटी ने दिया है, जिसको अपने बीच में बार-बार यूज भी किया था, बोला भी था, सीआरक्यू यानी फिर से classroom question, what will be net gain of ATP molecule during aerobic respiration of one glucose molecule, यानी ये ग्लूकोज अणु के टूटने से वायवीय श्वसन के द्वारा कितने एटीपी का शुद्ध लाभ होता है। तो मेन बात ध्यान दीजिए, नेट गेन दिया है, ऑप्शन में लेवे हम, फर्स्ट ऑप्शन ले लिया हमने 36, सेकंड ऑप्शन ले लिया हमने 38, थर्ड ऑप्शन ले लिया हमने 40 और फोर्थ ऑप्शन ले लिया हमने 8 एटीपी। अब आप लोग इस वीडियो पर पॉज बटन करें और फिर इसकी प्रैक्टिस करें। अब आइए वापस स्टूडेंट इस क्वेश्चन के आंसर की तरफ ध्यान दीजिए। यदि आपके पास ओल्ड एनसीईआरटी है तो उसमें आंसर ये दिया हुआ है, लेकिन ये सही नहीं है। करेक्ट आंसर अब न्यू एनसीईआरटी ने ये दे दिया है, तो इसलिए आपको आंसर यही करके चलना। स्पेशली हिंदी मीडियम के स्टूडेंट ध्यान रखें, इंग्लिश मीडियम के एनसीईआरटी में करेक्शन आ चुका है, हिंदी में अभी भी नहीं है। आंसर आपको करना है 38 एटीपी। अब मन में आप सबके यही आ सकता है कि ये 38 एटीपी कैसे आए, इसका तरीका क्या है। भाई तरीका तो एक ही है। रेस्पिरेशन में एटीपी बढ़ने के दो तरीके थे, एक था ओपी और एक था एसएलपी, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन और सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन। ओपी का प्रोसीजर आप जानते हो कहाँ होता है, ETS electron transport system. SLP वाला याद करो, ग्लाइकोलाइसिस हम करें तो साइटोप्लाज्म भी था, और फिर हम यदि क्रेब्स साइकिल को लेवें तो मैट्रिक्स में भी था। फिर याद करो साइटोप्लाज्म में लेवें हम तो टू प्लस टू यानी कितने एटीपी हो गए, फोर एटीपी। ऐसे ही मैट्रिक्स में हम लेवें तो वैसे तो एक बार ही होता है, लेकिन क्रेब्स साइकिल आप जानते हो टू पायरुविक एसिड के कारण से टू टाइम चलेगा, टू एसिटाइल कोएंजाइम ए, इसलिए टू एटीपी ये हो गए। तो ऑटोमेटिकली ये एसएलपी से कितने हो गए, सिक्स हो गए। तो खुद दिमाग लगाओ ये सिक्स हो गए, तो इसका मतलब पीछे कितने बच गए अब आपके, थर्टी फोर। तो ईटीएस से कितने बने, थर्टी फोर। तो ये तो क्या हुआ, अभी देखा जाए तो ये तो सारी कैलकुलेशन हुई टोटल, यानी कुल कितने बने। जबकि क्वेश्चन में हमें क्या दिया एनसीईआरटी ने, नेट गेन दिया है। नेट गेन का मतलब कुछ ना कुछ कंजप्शन को आप घटाइए, और घटाएँगे हम कितना, फोर्टी माइनस टू, और ये माइनस टू कौन सा हो गया, ग्लाइकोलाइसिस का स्टेप वन और ग्लाइकोलाइसिस का स्टेप नंबर थर्ड। तो दो एटीपी कम, तो नेट कितना हो गया, थर्टी एट। तो भूलिएगा नहीं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसी के बेस पर हम कुछ और पॉइंट्स यहाँ पर ले लेते हैं आपके, ताकि आपको हर चीज एकदम प्रॉपरली समझ में आ जावे। एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक अब हम लेने जा रहे हैं, और वो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका होगा वो रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट से रिलेटेड ही है, लेकिन सबको हम लोग क्या करेंगे, एक साथ लेंगे। अब आप इस टॉपिक को क्या मान सकते हो एक टाइप से, एटीपी रिकॉर्ड। और एटीपी रिकॉर्ड को हम लोग यहाँ समझ लेते हैं किसके थ्रू, एक एमएसपी विंडो के थ्रू। और इस एमएसपी का मतलब क्या हो जाएगा, माइन्यूट स्टडी पॉइंट, पढ़ने के छोटे-छोटे बिंदु। कैसे, मान लीजिए पहला क्वेश्चन बनता है 40 एटीपी, तो वहां क्वेश्चन क्या आएगा, एरोबिक रेस्पिरेशन के थ्रू वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन होता है, तो कितने एटीपी बनेंगे टोटल 40। अभी बताया था आपको बना करके। फिर याद करें 40 के बाद में क्या क्वेश्चन आया था, 38 एटीपी। इस बार लैंग्वेज में क्या आएगा, बिल्कुल अभी जैसी लैंग्वेज, और टोटल की जगह वर्ड क्या आएगा, नेट गेन। फिर याद करो थर्ड के अंदर क्या क्वेश्चन हो सकता है, 36 एटीपी। लेकिन याद करें 36 एटीपी में क्वेश्चन किस टाइप से आएगा, ये क्वेश्चन आएगा कि एरोबिक रेस्पिरेशन और वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन माइटोकॉन्ड्रिया में कितने एटीपी बने। कैसे माइटोकॉन्ड्रिया में कितने एटीपी बने, अभी हमने किया कि ईटीएस में बनते हैं 34 और 2 थे कहाँ, मैट्रिक्स में दो टाइम क्रेब्स साइकिल होगा, तो ये हो जाएंगे 34 प्लस 2 कितने हो गए, 36। तो भूलना नहीं, काफी इंटरेस्टिंग है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया वर्ड आपको देखना है। ये 34 तो हमने कहां से ले लिए, ईटीएस से। ये दो हमने कहां से ले लिए, मैट्रिक्स से। क्रेब्स साइकिल कितने टाइम हुआ, 2 टाइम्स। फिर याद करो 34 एटीपी, और अभी अभी हमने किया कि 34 एटीपी तो कहां से आते हैं, ईटीएस से, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम से। ऐसे ही हम लेवें 30 एटीपी, तो 30 एटीपी कहां से आएंगे, 2 मॉलिक्यूल ऑफ पायरुविक एसिड के ऑक्सीडेशन के थ्रू। क्यों, 1 पायरुविक एसिड से कितने आए थे, 15 एटीपी, तो ग्लूकोज से कितने बने थे, 2 पायरुविक एसिड, तो कितने हो जाएंगे, 30 एटीपी। फिर याद करें 24 एटीपी, इस बार 2 पायरुविक एसिड की जगह वर्ड क्या हो जाएगा, 2 एसिटाइल कोएंजाइम ए, यानी 2 टर्न ऑफ क्रेब्स साइकिल। फिर याद करें 24 के बाद में 15 एटीपी, लेकिन 15 के लिए क्या ले सकते हैं, पायरुविक एसिड। थोड़ा वर्ड को चेंज करें तो क्या ले सकते हैं, पायरुवेट। बात एक ही है, जानते हो ना क्यों, पायरुविक एसिड फॉर्मूला होता है ये, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप सीखोगे आगे जाकर के। फिर याद करो पाइरुवेट का मतलब क्या होता है, आप जो H प्लस आयन है उसको हटा दीजिए, नेगेटिव चार्ज जो बचा उसी को कहते हैं पाइरुवेट। फिर याद करो 15 के बाद में हम क्या कर देंगे, 12 एटीपी। लेकिन 12 एटीपी तो किसके लिए होगा, या हमने एसिटाइल कोएंजाइम ए लिख दिया है तो यहाँ लिख देते हैं 1 टर्न ऑफ क्रेब साइकिल, कि उसके थ्रू कितने एटीपी आए, 1 एसिटाइल भी चलेगा यहाँ पर। फिर याद करो यहाँ क्या लिख देंगे, 10 एटीपी। लेकिन याद करो 10 में तो फिर से क्या आएगा, टोटल, लेकिन इस बार ये टोटल किसमें हो जाएगा, ग्लाइकोलाइसिस यानी ईएमपी पाथवे। फिर याद करो 8 एटीपी, और इस बार लैंग्वेज 9 की तरह से, और यहाँ क्या करना है, टोटल की जगह वर्ड नेट गेन यूज करना है। जानते हो क्यों हुआ ये 2 माइनस, ग्लाइकोलाइसिस का स्टेप 1 और स्टेप नंबर थर्ड, उन एटीपी का कंजप्शन। फिर याद करें 6 एटीपी, ये कौन से थे याद हो तो ग्लाइकोलाइसिस में ओपी के थ्रू बढ़ने वाले एटीपी। फिर याद करें इसके बाद में हम और लेवें तो 6 के बाद में 4 एटीपी, लेकिन याद करो ये 4 एटीपी तो क्या थे, डायरेक्टली टोटल कितने एटीपी का फॉर्मेशन होता है। डायरेक्टली की जगह हमने एक और वर्ड यूज कर लिया था, कौन, एसएलपी। ये एनसीईआरटी ने खुद याद हो तो आईक्यू दिया था इंटैक्ट, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर याद करो 4 के बाद में अब हम क्या लेंगे, 2 एटीपी। 2 एटीपी इस बार वापस लैंग्वेज यही 12 की तरह से, और टोटल की जगह वर्ड क्या आ जाएगा, नेट गेन। और फिर लास्ट में हम लेवें 1 एटीपी, तो ये 1 एटीपी कहाँ है, क्रेब साइकिल याद करें जब चलता है तो वहां एसएलपी के थ्रू कितना एटीपी बनता है, 1 एटीपी मैट्रिक्स पार्ट में। यानी फिर इस विंडो को एक बार रिकैप करते हैं। कैसे रिकैप करते हैं ध्यान दीजिएगा एक बार सारे लोग। 40 एटीपी कब करना है, एरोबिक रेस्पिरेशन हो, 1 ग्लूकोज मॉलिक्यूल का कंप्लीट ऑक्सीडेशन टोटल वर्ड दिया हो। 38 कब करना है, टोटल की जगह वर्ड क्या दिया हुआ होना चाहिए, नेट गेन दिया हुआ होना चाहिए। फिर उसके बाद में हम लेवें तो क्या आया था याद हो तो 36, और 36 में आपको याद हो तो वर्ड कौन था, माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया कहते ही ईटीएस वाले भी आ गए और मैट्रिक्स में जो एसएलपी है वो हो गया। फिर याद करें 34 एटीपी कौन से हो गए, ईटीएस वाले, और ईटीएस वाले यानी क्या हो गया, ओपी।
ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन से कितने एटीपी आए? फिर हो गया 30 एटीपी, कहाँ से आए? 2 पायरुविक एसिड के ऑक्सीडेशन से। 2 पायरुविक एसिड कहाँ से आए? 1 ग्लूकोज मॉलिक्यूल के ग्लाइकोलाइटिक ब्रेकडाउन से। फिर 24 एटीपी 2 एसिटाइल कोएंजाइम ए से, 15 एटीपी 1 पायरुविक एसिड से, 12 ATP 1 turn of Krebs cycle या कहें तो 1 एसिटाइल कोएंजाइम ए से, 10 एटीपी कब? जब पूछे ग्लाइकोलाइसिस में टोटल कितने एटीपी बने, 8 एटीपी कब? जब नेट गेन पूछे ग्लाइकोलाइसिस में, 6 एटीपी कब? जब पूछे ग्लाइकोलाइसिस में ओपी के थ्रू कितने बचे तब, 4 एटीपी कब? जब वर्ड देवे डायरेक्टली कितने बने, डायरेक्टली की जगह क्या देवे एसएलपी या क्या वर्ड देवे साइटोप्लाज्म में टोटल कितने बने, नेट गेन देवे इसी के अंदर डायरेक्टली में तो 2 एटीपी और 1 एटीपी कब? जब ये देवे कि क्रेब्स साइकिल में एसएलपी के थ्रू कितने बने 1 एटीपी। आज हम आगे के प्रोसेस में आते हैं और आगे का जो हमारा टॉपिक है वो आप ध्यान में रखिएगा। आज हम करने जा रहे हैं ये एम्फीबॉलिक पाथवे। वैसे तो इसके नाम में ही हिंट है, लेकिन उससे पहले हम एक, अ, सीआरक्यू यानी क्लासरूम क्वेश्चन को ले लेते हैं। RESPIRATION इज, एक ऑप्शन आ गया कैटाबॉलिक, एक ऑप्शन आ गया एनाबॉलिक, एक ऑप्शन आ गया एम्फीबॉलिक और एक ऑप्शन और यहाँ पर आपको दे दिया जावे ऑक्सीडेटिव। आप लोग जल्दी से दिमाग लगावें इस क्वेश्चन पर और वीडियो को पॉज करें और आप लोग इसको खुद आंसर बताने से पहले ट्राई करें। एक्सपेक्टेड है आपने इसको कर लिया होगा, कई बार छोटी क्लासेज में आपने पढ़ा है कि RESPIRATION एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है, यानी इसमें ब्रेकडाउन होता है। हिंदी वाले ध्यान रखना, वर्ड यूज किया जाता अपचयी, तो हिंदी के लोग भी कई सारे क्लास देख रहे हैं, इसलिए इस टाइप के बीच बीच में वर्ड यूज करेंगे हम लोग, ध्यान में रखिएगा। लेकिन अब आज की थ्योरी के अकॉर्डिंग हम बात करें तो RESPIRATION को क्या माना जाता है? एम्फीबॉलिक पाथवे। क्यों माना जाता है? क्योंकि इसमें कैटाबॉलिक भी होता है और एनाबॉलिक भी होता है। एनाबॉलिक को कहेंगे उपचयी क्या होता है ये कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक? कैटाबॉलिक का मतलब होता है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है और उनसे बन रहे हैं क्या? सिंपल कंपाउंड। तो एक टाइप से ब्रेकडाउन हो रहा है, तो ब्रेकडाउन होने को हम बोलेंगे कैटाबॉलिक। लेकिन यही अपोजिट है, सिंपल है लेकिन कॉम्प्लेक्स सा कंपाउंड बन रहा है, तो ये अपोजिट हो गया। अपोजिट हो गया यानी Synthesis हो रहा है, और इस प्रोसीजर को हम लोग बोलते हैं एनाबॉलिक। जैसे फोटोसिंथेसिस है, ये एक एनाबॉलिक प्रोसेस है। तो ट्रेडिशनली रेस्पिरेशन को माना जाता था कैटाबॉलिक, और अब रेस्पिरेशन को मानते हैं एम्फीबॉलिक। एक चीज और आप लोग ध्यान में रखें कि भले ही आपको ट्रेडिशनली या मॉडर्न या ये वर्ड नहीं दिया हुआ है और केवल ये लिखा रेस्पिरेशन इज, तो भी आप लोग आंसर क्या करोगे? एम्फीबॉलिक। यानी कैटाबॉलिक तो कब करना है? जब वो वर्ड देवे ट्रेडिशनली, या वर्ड भी नहीं देवे हमारे को, लेकिन इस टाइप से वर्ड दे देवे क्या? एम्फीबॉलिक, तब हमें करना है। अब आ जाते हैं हम इसी पाथवे पर कि आखिर ये एम्फीबॉलिक पाथवे है क्या चीज। एम्फीबॉलिक पाथवे को आप समझना चाहें तो उससे पहले हमारे को इंटर रिलेशनशिप देखनी पड़ेगी मेटाबॉलिक पाथवे के बीच में, जो कि रेस्पिरेशन को शो करते हैं। अब ये मेटाबॉलिक पाथवे आप जानते हो कौन-कौन से हैं, याद करो। पहला पाथवे हमने किया था ग्लाइकोलाइसिस, फिर हमने याद हो तो किया था लिंक रिएक्शन, फिर यहीं पर लेवे तो क्रेब्स साइकिल, और लास्ट में लेवे तो ईटीएस। ये पाथवे हमने लिए थे, लेकिन इन सब पाथवे में आपको याद हो तो था क्या, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ब्रेकडाउन हुए थे और फॉर्मेशन हुआ था किसका, CO2 प्लस H2O का। दूसरी बात आ सकती है मन में कि ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल कौन-कौन हो सकते हैं। ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल C यानी कार्बोहाइड्रेट हो सकता है, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल F यानी फैट हो सकता है, ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल P यानी प्रोटीन हो सकते हैं। और ये सब आप जानते हो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं। जब हमने इंट्रोडक्शन किया था तब हमने इनको फूड के नाम से ही बताया था कि ये फूड है, ये सब रेस्पिरेटरी फ्यूल है। तो अब इस इंटर रिलेशनशिप को हम लोग करते हैं, किस टाइप से हम लोग करते हैं कि सपोज ये तीन तरह के रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट हैं यानी क्रियाकारक हैं। अब ये सबस्ट्रेट कौन-कौन से हो गए? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट को हम लोग क्या कहेंगे? मोस्ट फेवर्ड रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट। क्यों? क्योंकि सबसे पहले इसी का यूज होता है इसलिए। फिर ये नहीं है तो फिर यूज किसका होता है? फैट का यूज होता है। वैसे नाम से लग रहा है फैट की रिक्वायरमेंट किस टाइम पड़ेगी? ड्यूरिंग दी फास्ट, यानी उपवास के समय। फास्ट के टाइम आप जानते हो कार्बोहाइड्रेट अवेलेबल नहीं होता है, तो वहाँ नंबर आ सकता है फैट का, तो फैट टूटने लगते हैं। और जब फैट भी अवेलेबल नहीं है तो फिर लास्ट में यूज होता है किन का? प्रोटीन्स का। लेकिन प्रोटीन का यूज कब होगा? जब फैट भी अवेलेबल नहीं है तब इनका यूज होता है। फिर कार्बोहाइड्रेट आप खुद जानते हो यूजुअली किस फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं? सिंपल शुगर। इसका एक एग्जाम्पल लेवें ग्लूकोज। फिर याद करो हमने एक प्रोसीजर किया था ग्लाइकोलाइसिस का, उसमें हमने कहा था कि इसको पहले ग्लूकोज को इनएक्टिव है, एक्टिव होना पड़ेगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। डबल एरो का मतलब बीच के स्टेप हटा दिए समझाने के लिए। पढ़ चुके हम क्या बनेगा पहले फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, फिर क्या आएगा फ्रक्टोज वन सिक्स डाई फॉस्फेट। फिर याद करो सबसे मेन बात कि यहाँ एंजाइम था एल्डोलेज, और उस एंजाइम के कारण से ये सिक्स कार्बन की शुगर थ्री कार्बन की टू शुगर में कन्वर्ट हो जाती है, ट्रायोज शुगर में कन्वर्ट हो जाती है। ये ट्रायोज शुगर कौन-कौन सी होती है? एक को हम कहते हैं D H A P, full form लिख लेना आप लोग नोट्स में इसकी। डी से डाई, एच से हाइड्रोक्सी, ए से एसीटोन और पी से फॉस्फेट। अब ऐसे ही यहाँ पी जी ए एल की बात करें तो ये क्या हो गया? फॉस्फोग्लिसरल एल्डिहाइड, फॉस्फोग्लिसरल एल्डिहाइड। यहाँ बीच में ये वाले सिंबल दिए हैं रिवर्सिबल के, तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ आइसोमेराइजेशन रिएक्शन होती है और एंजाइम का नाम क्या होगा यहाँ पर? ट्रायोज आइसोमेरेज। मन में आ सकता है यहाँ थ्री क्यों लिया है, क्योंकि फॉस्फेट ग्रुप इतने नंबर कार्बन पर अटैच है, इसलिए वर्ड यूज किए गए हैं। फिर यहाँ पीजीएल से पायरुविक एसिड, याद ना कैसे बनेगा, पहले वन थ्री डी पीजीएल, फिर one three D PGA, three PGA, two PGA, phosphoenol pyruvic acid और लास्ट में बनेगा थ्री कार्बन का पायरुविक एसिड। फिर याद करें इसके बाद में एक प्रोसीजर होता है जिसको हमने कहा था लिंक रिएक्शन। याद है ऑफिशियली लिंक रिएक्शन कहाँ होती है? पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। और यहाँ कौन सा प्रोसीजर होगा? ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन।
बनेगा कौन? टू कार्बन कंपाउंड, नाम क्या होगा? एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये किसमें एंटर करेगा? क्रेब साइकिल में। प्रोडक्ट क्या बनेगा? टू कार्बन एंटर हुए, टू कार्बन ही रिलीज होंगे। रिलीज होने का तरीका क्या होता है? CO2। दो जगह याद है, वो कौन कौन सी होती है दो जगह ध्यान में रखें। एक तो होता है सिक्स कार्बन से फाइव कार्बन के टाइम, और एक होता है फाइव कार्बन से फोर कार्बन के टाइम। यहाँ दोनों जगह CO2 release होती है, साथ में प्रोडक्ट बनता है H2O। वो हमने इक्वेशन में भी किए थे, आपको याद हो तो। अब बात ये आती है कि सपोज कार्बोहाइड्रेट अवेलेबल नहीं है, फास्ट का टाइम है, उपवास, तो अब क्या होगा? फैट का डिग्रेडेशन होगा। और फैट किसमें टूट रहा है? फैटी एसिड में और ग्लिसरॉल में। इक्वेशन कभी नहीं भूलिएगा, जूलॉजी के अकॉर्डिंग या एंजाइम कौन होगा? लाइपेज। नाम से लग रहा जो लिपिड पर काम करे। लाइपेज हर कोई जानता है आजकल, इसका एक नया नाम और क्रिएट कर देते हैं, वो जूलॉजी में भी कम ही मिलेगा आपको। इसी एंजाइम को आप कह सकते हो स्टेप्सिन। क्या बोल सकते हैं? स्टेप्सिन। तो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट, ग्लिसरॉल डीएचएपी में कन्वर्ट, डीएचएपी पीजीएल में कन्वर्ट, ये पायरुविक एसिड और वो एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये फैट का तरीका हो गया क्रेब साइकिल में एंटर करने का। अब सपोज करें फैटी एसिड है, तो इन फैटी एसिड का क्या होगा यहाँ पर? बीटा ऑक्सीडेशन। क्या होगा यहाँ पर? बीटा ऑक्सीडेशन। एक अल्फा ऑक्सीडेशन भी होता है, कार्बन की नंबरिंग के बेस पर होते हैं, ये ऑर्गेनिक में सिखाए जाएँगे आपको। फिर किस जगह हो रहा है ये सारा काम? पीएमएस यानी पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। और ये फैटी एसिड ध्यान दिया हो, पायरुविक एसिड नहीं, सीधे किसको बना रहा है? एसिटाइल कोएंजाइम ए, और वहाँ से वापस वही क्रेब साइकिल के थ्रू। अब बात ये आती है कि सपोज फैट भी अवेलेबल नहीं है, तो अब फिर प्रोटीन का ब्रेकडाउन हो रहा है, लेकिन प्रोटीन का ब्रेकडाउन कौन से एंजाइम के कारण से हो रहा है? उस एंजाइम को हम क्या देंगे? प्रोटीएजेज। नाम से लग रहा है ऐसा एंजाइम जो प्रोटीन को ब्रेकडाउन करेंगे। किसमें ब्रेकडाउन कर रहे हैं ये? अमीनो एसिड में। और ये अमीनो एसिड किसको बना रहा है? पायरुविक एसिड को। जरूरत पड़ने पर एसिटाइल कोएंजाइम ए को, जरूरत पड़ने पर यही अमीनो एसिड क्रेब साइकिल में भी एंटर कर सकते हैं। लेकिन इन सब में एक स्टेप कॉमन होगा, कौन सा? NH2 ग्रुप रिलीज होते हैं।
तो ईच स्टेप में ध्यान रखें NH2 ग्रुप रिलीज, तो आप जानते हो इस रिलीज होने के स्टेप को क्या नाम देंगे हम लोग, डीएमिनेशन, विएमिनीकरण। और सबसे मेन बात है कि अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर पर यानी संरचना पर ये डिपेंड करता है कि ये पायरुविक एसिड बनाएगा, एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाएगा या क्रेब्स साइकिल में कौन सा प्रोडक्ट ये बनाएगा। कैसे, समझिए बात को कि सपोज अमीनो एसिड 3 कार्बन का है तो नेचुरल बात है किसको बनाएगा, पायरुविक एसिड को। सपोज करें ये 2 कार्बन का अमीनो एसिड है ग्लाइसिन, तो ग्लाइसिन 2 कार्बन है तो ये इजीली डीएमिनेशन से किसको बना देगा, एसिटाइल कोएंजाइम ए को। अब मान लीजिए कि अमीनो एसिड में कार्बन ज्यादा है, सपोज करें 4 कार्बन है, एस्पार्टिक एसिड है, तो ये क्रेब्स साइकिल का फर्स्ट मेंबर बना सकते हैं। और वो मेंबर कौन था, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, यानी अमीनो एसिड उसका फॉर्मेशन कर रहा है। ऐसे ही एक और अमीनो एसिड है ग्लूटामिक एसिड, और इसमें कार्बन होते हैं 5, तो ये कौन से प्रोडक्ट को बना सकता है क्रेब्स साइकिल के, अल्फा कीटोग्लूटारिक। ये सब आपको पता होता है, इंटरमीडिएट होते हैं, तो इसलिए बात प्रूव है कि अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है कि ये पायरुविक बनाएगा, एसिटाइल बनाएगा या क्रेब्स साइकिल का कोई इंटरमीडिएट बनाएगा। लेकिन ये माने एक बार कि एसिटाइल को बनाया इन्होंने, तो इसका मतलब एसिटाइल तो देखिए क्या हो गया, कार्बोहाइड्रेट ने भी बनाया, फैट ने भी बना दिया और प्रोटीन ने भी बना दिया। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या चीज है, कनेक्टिंग लिंक। लेकिन किनके बीच में हो गया, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन मेटाबॉलिज्म के बीच की कनेक्टिंग लिंक है। भूलिएगा नहीं, काफी इंपॉर्टेंट बात है, गलती नहीं करिएगा। अब सपोज हम बात करें इसी बीटा ऑक्सीडेशन की, तो यहाँ आप सीआरक्यू बना सकते हो, क्लासरूम क्वेश्चन लिखें आप लोग। By oxidation of one palmitic acid how many ATP are formed. Option ध्यान रखें, फर्स्ट ऑप्शन 136, सेकंड ऑप्शन 120, थर्ड ऑप्शन 72 एटीपी और फोर्थ ऑप्शन 40 एटीपी। तब आप लोग क्वेश्चन हो चुका आपका, पॉज बटन करें और क्वेश्चन को ट्राई करें।
आशा है आप सभी ने ये क्वेश्चन कर लिया होगा। समझिएगा बात को, बात किसकी हो रही है? वन पॉमेटिक एसिड, उसके ऑक्सीडेशन से, यानी प्रॉब्लम तो जो क्रिएट कर रहा है वो आप खुद जानते हो, ये सबस्ट्रेट है जिसको हमने क्या नाम दे दिया है, पॉमेटिक एसिड। कैसे करेंगे अब इसको, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर पॉमेटिक एसिड 15 कार्बन का फैटी एसिड है, लेकिन एक सी डबल एच ग्रुप को यदि लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली 16 कार्बन का हो जाएगा और ये फॉर्मेशन करता है एसिटाइल कोएंजाइम ए का। एक में 2 कार्बन है तो इसके 8 मॉलिक्यूल बनेंगे और इस टाइप से क्रेब्स साइकिल चलेगा, जिसे हमने टीसीए साइकिल भी कहा था। 1 क्रेब्स साइकिल में हम कर चुके हैं, 12 एटीपी का फॉर्मेशन है और यहाँ 8 मॉलिक्यूल है, तो 12 इंटू एट यानी ये ऑटोमेटिकली आपके कितने हो गए, 96 एटीपी मॉलिक्यूल। अब यहाँ की हम बात करें तो डिफरेंट प्रोसेस है, एनएडी प्लस है वो कन्वर्ट होता है एनएडीएचएच प्लस में, और साथ में एक और प्रोसेस होता है यहाँ, और वो कौन सा होता है, एफएडी प्लस, ये कन्वर्ट होता है एफएडीएच2 में। तो अब दिमाग लगाओ, एक एनएडीएच ईटीएस में जाता है तो 3 एटीपी और एक एफएडीएच2 जाता है तो 2, यानी ऑफिशियली कहे तो यहाँ 1 साइकिल में 5 एटीपी हो गए और ये भी 8 टाइम्स आएगा तो ये 40 एटीपी हो गए। अब यहाँ क्या होगा, ये 40 और ये 96 दोनों को ऐड करेंगे तो आपके आंसर आएगा यहाँ पर 136 एटीपी। तो इस टाइप से फैटी एसिड के आपको फॉर्मूले भी आने चाहिए ताकि बीटा ऑक्सीडेशन पर बेस्ड कोई क्वेश्चन आए तो हम कर सकें। एनसीईआरटी ने हालांकि पॉमेटिक एसिड आपके दिया हुआ नहीं है, ट्राइपोमेटिन दिया हुआ और वो भी आरक्यू के टॉपिक में दिया हुआ, लेकिन ध्यान में रखें और भी फैटी एसिड के नाम देकर के आपसे क्वेश्चन क्रिएट करा सकते हैं। अब थोड़ा सा अपन इसके अंदर आ जाते हैं एम्फीबॉलिक पाथवे में। हमने देखा कि मोस्ट फेवर्ड कौन होता है, कार्बोहाइड्रेट, स्पेशली कहें ग्लूकोज। लेकिन जितने भी ये कार्बोहाइड्रेट हैं उन्हें पहले ग्लूकोज में कन्वर्ट होता पड़ता है, फिर ये रेस्पिरेशन में एंटर करते हैं। सपोज ग्लाइकोजन ले लिया हमने, तो ग्लाइकोजन तो आपको ध्यान होता है एक पॉलीसैकेराइड है, तो ये टूट करके किसमें कन्वर्ट होगा, ग्लूकोज यानी मोनोसैकेराइड में। फिर अब बात करें मान लीजिए हम फैट और प्रोटीन की, तो फैट और प्रोटीन में हम क्या कहेंगे, don't enter the respiratory pathway at first step, पहले चरण में एंटर नहीं करते हैं। क्या फर्स्ट स्टेप में तो एंट्री किसकी हुई थी, कार्बोहाइड्रेट। फैट और प्रोटीन में तो आप जानते हो इतने स्टेप होते हैं, फिर आगे कहीं जाकर के इनकी एंट्री होती है, तो ध्यान में रखें इस चीज को। और हम इसी में पॉइंट लेवें, when organism need to synthesize fatty acid two carbon compound यानी acetyl coenzyme A is withdrawn, यानी उसको वहाँ से खींच लिया जाता है from the respiratory pathway for it. यानी इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ तो हमने पढ़ा कि फैट का ब्रेकडाउन कैसे होता है, यानी ये कैटाबॉलिक प्रोसेस कैसे है, ऐसे ही प्रोटीन में हमने पढ़ा ये कैटाबॉलिक कैसे है। लेकिन यहाँ हम क्या करें, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि यही लाइन ये डिसाइड कर रही है कि एम्फीबॉलिक पाथवे क्यों बोल रहे हैं, ये कैटाबॉलिक से एम्फीबॉलिक है। एक बार और ध्यान रखो, when organism need to synthesize fatty acid, यानी इनके संश्लेषण की आवश्यकता पड़ती है, तो ये जो टू कार्बन कंपाउंड है जिसको एसिटाइल कोएंजाइम ए कह रहे हैं, इसको खींच लिया जाता है रेस्पिरेटरी पाथवे में। तो इस तरीके से रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग फैट बनते भी हैं, प्रोटीन बनते भी हैं, फैट और प्रोटीन टूटते भी हैं। इसलिए प्रूव्ड है कि रेस्पिरेशन कैटाबॉलिक नहीं एम्फीबॉलिक प्रोसेस होता है।